स्वागत दोस्तों, Kahani Kursi Ki देख रहे हैं आप। देखिए, अब पार्टियों में इस वक्त जिस तरीके की होड़ मची हुई है 2024 में, जो लड़ाई चल रही है इस वक्त जबरदस्त, बहुत से लोगों का उसमें यह मानना हो गया है अब कोई लड़ाई है ही नहीं। एक तरफ एक पार्टी बात कर रही है 400 सीट की, भारतीय जनता पार्टी, नारा है अब की बार 400 पार, एक बार फिर मोदी सरकार और एक इस बार 400 पार। ये आपको स्लोगन दीवार पर लिखते हुए अभी योगी आदित्यनाथ भी दिखाई दिए थे, चित्र बनाया था उन्होंने कमल के फूल का, बड़ा अच्छा चित्र बनाया था उन्होंने, और फिर लिखा अब की बार 400 पार। और दूसरी ओर आप विपक्ष की बात करें तो वहां बातचीत ये होती है कि भाई बीजेपी को किसी तरीके से दो तो दो सौ बहत्तर से 20-50 सीट नीचे कर दो कि मोदी प्रधानमंत्री नहीं बने, या ऐसा कुछ कर दो कि भाई इनको सहयोगियों की जरूरत पड़े तो इनको सहयोगी ना मिले। उनका इस वक्त कैलकुलेशन इतना ही भर है। और उसके लिए क्या महत्वपूर्ण है विपक्ष की तरफ से अगर आप सोचिए तो उनको क्या करना है, उनको करना यह है कि जहां जहां भारतीय जनता पार्टी 14 और 19 के अंदर स्वीप कर गई, स्वीप कर गई, इसमें पश्चिम के राज्य, उत्तर भारत के राज्य हैं खास तौर पर, वहां पर बीजेपी को पांच पांच दो दो पांच पांच सीटें हर राज्य के अंदर आप कम कर दीजिए। यूपी में कुछ सीट कम हो जाए, वहां जहां 25 की 25, 26 की 26, 28 में 29 में 28 सीटें जहां जीत रही है जिन राज्यों में, वहां 2-5 सीटें कम कर दो। और उनका अपना ये मानना है कि दक्षिण में भारत को कुछ, बीजेपी को कुछ मिलने नहीं जा रहा है, तो दक्षिण में कुछ मिलेगा नहीं। उत्तर भारत में और पश्चिम में जहां स्वीप किया था वहां पर अगर आप उनकी बीस पच्चीस चालीस सीटें और कम कर देंगे तो बस काम बन गया। उसके बाद नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनने में दिक्कत होगी। अब ये उनका कैलकुलेशन लाके, लेकिन धरातल पर कितनी इसमें जान दिखाई देती है उसकी बात हम करते हैं। दक्षिण से ही शुरुआत करते हैं। आइए, सबसे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को कल तमिलनाडु जाना है। पिछले दिनों में जहां वो गए हैं उसमें आंध्र प्रदेश का इलाका शामिल है, उसमें केरल शामिल है। इन तीनों ही राज्यों के अंदर भारतीय जनता पार्टी का नंबर है जीरो, एक भी सांसद चुन करके उनका नहीं आता। तो आज हम आपको बताएंगे कि यहां पर 2014 और 19 में जो नहीं हुआ वो 24 में क्या हो सकता है। यहाँ खा, खाता भी खोले और ठीक ठाक खाता खुल जाए। तमिलनाडु की बात पहले मैं आपको बताता हूं। तमिलनाडु में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी श्री रंगनाथ स्वामी मंदिर जाने वाले हैं। इसके अलावा श्री रामनाथ स्वामी मंदिर जाने वाले हैं रामेश्वरम में, जहां पर भगवान राम ने रहते हुए भगवान शिव का आशीर्वाद पाने के लिए इस मंदिर के अंदर प्रार्थना की थी, वो मंदिर है। और इससे पहले भी आपने देखा वो अलग-अलग जगहों पर जहां पर गए वो सब भगवान राम से कहीं ना कहीं जुड़े हुए हैं। तो पिछले एक हफ्ते से प्रधानमंत्री का जो भी कार्यक्रम आपने देखा होगा, चाहे वो पीएम आवास के अंदर गऊ को चारा खिलाते हुए हो, वो चित्रकूट जाते हुए हो, चाहे रामेश्वरम जाने का उनका प्रोग्राम हो, सब किसी ना किसी भक्ति भाव के साथ जुड़े हुए हैं। क्या इससे दक्षिण अछू-, अछूता रह जाएगा? सबसे बड़ा सवाल ये। स्पेसिफिक सीटों की बात मैं अभी आपको बताऊंगा कहां कहां बीजेपी का इस बार चांस बड़ा हाई दिखाई दे रहा है। उससे पहले जो दक्षिण पर जोर इस वक्त दिख रहा है प्रधानमंत्री का, चाहे मंदिर दर्शन के जरिए ही सही, कोई इंपैक्ट तो पड़ेगा इसका।
आ, निश्चित तौर पर पड़ेगा, लेकिन आ, मैं इसको थोड़ा दूसरी तरह से देखता हूं। एक तो ये कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ये बहुत अच्छे से पता है कि देश के किसी एक हिस्से में अगर भारतीय जनता पार्टी कमजोर है तो दूसरे हिस्से की मजबूती से उसकी क्षतिपूर्ति नहीं हो सकती। इसका सीधा सा मतलब हुआ कि ये नहीं कि हम उत्तर भारत में बहुत बड़ी पार्टी हैं तो दक्षिण की बात नहीं करेंगे। और इसका पहला हमने बड़ा प्रमाण देखा था जब पूर्वोत्तर में त्रिपुरा में कम्युनिस्ट सरकार को बदला, असम पूरी तरह से चले गए, छोटे राज्यों में गठजोड़ करके आ गए। मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब उसी को दक्षिण भारत में दोहराने का प्रयास कर रहे हैं। दक्षिण भारत में एक बड़ी चीज है जो जिसको हम कहते हैं ना, एक वैक्यूम है, वो वो वैक्यूम शायद कोई देख नहीं रहा। हर कोई कह रहा है कि डीएमके डीएमके की राजनीति है, कम्युनिस्ट कांग्रेस की राजनीति है, लेकिन तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश दो ऐसे राज्य हैं जहां कोई नेशनल पार्टी मुख्य भूमिका में नहीं। यह बड़ा वैक्यूम है अगर आप इसको ध्यान से देखें। अब इसको हम देखें, कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी लगभग जिसको कहें कि सरकार भी बनाती है और लोकसभा भी जीतती है। इस बार भी देखिए कांग्रेस ही जीतती है, यानी रीजनल पार्टीज का स्पेस खत्म। तेलंगाना केआरएस लंबे समय से थे जब से राज्य बना, लेकिन इस बार वो आउट होते हैं, कांग्रेस सरकार बनाती है, भारतीय जनता पार्टी का मत प्रतिशत दो गुना हो जाता है। अब दो महत्वपूर्ण राज्य बने बचे, तमिलनाडु और केरल। इन दोनों राज्यों में मुझे मेरा ये मानना है कि भारतीय जनता पार्टी वो नेशनल स्पेस तलाशने की कोशिश कर रही है। एक बड़ा वर्ग है और शायद यही वजह है कि के अन्नामलाई जो पूर्व आईपीएस ऑफिसर हैं और जो अभी एकदम से यात्रा निकाल रहे हैं, लड़ रहे हैं, रोज स्टालिन से झगड़ा कर रहे हैं, मंत्री को जेल भिजवा दिया, मंत्री को बर्खास्त करवा दिया, वो कहते हैं कि हम आएंगे सत्ता में तो पेरियार की मूर्तियां हटवा देंगे। ये कहने का साहस करने का मतलब हुआ, क्योंकि नेता तो वाटर टेस्टिंग करता है, नब्ज पकड़ता है और उनकी यात्रा को खूब रिस्पांस मिल रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो राम अयोध्या में आ रहे हैं, सिर्फ अयोध्या में नहीं आ रहे हैं, ये राम दक्षिण भारत में भी आ रहे हैं। और जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पंचवटी से 11 दिन का विशेष अनुष्ठान शुरू करते हैं तो उस दिन भी मैंने कहा था कि मुझे ऐसा लगता है कि जहां जहां राम से जुड़े स्थान है वहां जाएंगे या राम के नाम पर जोड़ा जा सकता है वहां जाएंगे। और लगभग आप देखिए तो जहां जहां प्रधानमंत्री गए उन्होंने वो काम किए। लगभग हर भारतीय भाषा में वो रामायण सुनने जा रहे हैं। और एक और बात समझिए, जब वो रामायण सुन रहे हैं, रामायण के आधारित कठपुतली शो देख रहे हैं, किसी से मिल रहे हैं, तो एक और काम वो कर रहे हैं, उस हर जगह पर लाभार्थी से भी मिल रहे हैं, वहां किसी न किसी विकास परियोजना के या तो शिलान्यास कर रहे हैं या लोकार्पण कर रहे हैं। वो साफ संदेश दे रहे हैं, राम राज्य मतलब सिर्फ राम की मूर्ति या रामायण पढ़ना नहीं है, राम राज्य का मतलब सब सुखी हो, संपन्न हो और उसमें पूरा देश एक है, उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम का भेद नहीं है। और मैं फिर से कह रहा हूं, कितनी सीटें मिलेंगी ये बता पाना कठिन है, लेकिन दक्षिण भारत में राष्ट्रीय पार्टी वाला स्थान भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी की अगुवाई में हासिल करती दिख रही, यह मुझे बहुत साफ दिख रहा है।
जी दक्षिण की बात हम अभी और करते हैं डिटेल में। अभी जो तस्वीर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं मैं उसके बारे में आपको भी बता दूं। अभी जो, जो आप ये जे जो आप देख रहे हैं ये सरयू नदी की तस्वीरें हैं, अयोध्या से आई हैं। प्रधानमंत्री, माफ कीजिएगा, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जो हैं वो इस अयोध्या में हैं और आज वो क्योंकि वहाँ सब तैयारियों का जायजा लेते हैं तो आज बोट के जरिए, नाव के जरिए वो देख रहे हैं घाटों वगैरह पर क्या वहाँ पर इस वक्त तैयारी हुई है, कितना काम हुआ है, उसका जायजा अवलोकन करते हुए प्रधान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जो हैं वो आपको दिखाई दे रहे हैं। ये देखिए, ये एक बड़ी बड़, बड़ी नाव है, उसके अंदर बल्कि मुझे तो कुछ क्रूज जैसा कुछ दिखाई दे रहा है, क्या है?
नहीं, बड़ी नाव ये स्टीमर है, बड़ी नाव है वो, उसको उन्होंने छोटा क्रूज भी कह सकते हैं, हालांकि क्रूज जैसा नहीं, क्रूज से तो छोटा दिख रहा है।
बड़ी नाव स्टीमर है, उस उसके अंदर देखिए योगी आदित्यनाथ आपको थोड़े इसको भी पॉलिटिकल एस्पेक्ट से मैं आपको समझाऊं, क्योंकि हम अभी अयोध्या में, लखनऊ में थे, हमारा कार्यक्रम पूरे दिन का था, आपने भी देखा होगा, योगी आदित्यनाथ जी से भी बातचीत हुई, इंटरव्यू हुआ, अखिलेश यादव से भी इंटरव्यू हुआ। जो बात अखिलेश यादव ने कही उसको देख करके लगता है कि हाँ, इन्हें जमीन का एहसास है। जब अखिलेश यादव ने कहा हमसे बात करते हुए इंटरव्यू के अंदर कि कांग्रेस पार्टी के साथ अपने और सहयोगियों के साथ अगर हम इतना ठोक बजा करके अलायंस करना चाह रहे हैं, अगर हम उनसे ये भी पूछते हैं अलायंस करने से पहले कि उम्मीदवार बताइए हमको आप किसको उतारने जा रहे हैं, कितना वोट उसको पिछली बार मिला था अगर लड़ा था तो, किन सीटों पर कांग्रेस पार्टी को कितना वोट मिलता है हमको बताइए, उसके बाद हम डिसाइड करेंगे कि सीट आपको देनी है कि नहीं। तो उन्होंने कहा क्योंकि बीजेपी ने अपना वोट इतना बढ़ा लिया है, अखिलेश यादव ने कहा साठ परसेंट तक किसी किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर बीजेपी को वोट मिल रहा है, तो मुकाबला उससे हम करने जा रहे हैं, सामने वाले की ताकत इतनी ज्यादा है। तो ये यूपी में बीजेपी की ताकत का एहसास अखिलेश यादव को भी साफ साफ है और योगी आदित्यनाथ से उनकी टक्कर है, नरेंद्र मोदी आएंगे वहां पर, उनसे उनकी टक्कर है, तो वो जानते हैं कि इन दोनों नामों से भिड़ना आसान काम नहीं होने जा रहा दो राज्यों की, दो पिछले दो चुनावों की तुलना में। इस पर एक कमेंट हर्षवर्धन जी, फिर मैं दक्षिण की बात करता हूं।
नहीं, मुझे लगता है कि वो जो IndiaTV के कॉन्क्लेव में आपके साथ अखिलेश जी ने बोला वो सच्चाई तो है, लेकिन दूसरी उसकी सच्चाई जो मायावती हैं उसको वो बचाते हैं बोलने से। मतलब सच उन्होंने बोला लेकिन वो छिपा लिया। लेकिन फिर भी अगर उत्तर प्रदेश में मुख्य विपक्षी पार्टी के नेता को यह एहसास है कि भाजपा तो 50 और 60% की तरफ जा रही है और हमारे लोग क्या है, बस करें सीट दे दो, हम जीत पाएंगे नहीं जीत पाएंगे, कितना मत प्रतिशत है, सीधे तौर पर उनका निशाना कांग्रेस की तरफ था। और अगर आप ध्यान से देखिए तो सचमुच कांग्रेस तो अपने संगठन पर, अपने कार्यक्रम पर, कोई कॉन्स्टिट्यूएंसी बनाने पर, उस पर कोई काम ही नहीं कर रही। और वहां पर ऐसा मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के बारे में यह कहा जाता है ना कि वो योगी होने की वजह से तो अनुशासित थे ही, वो सारा का सारा उन्होंने यहां एडमिनिस्ट्रेशन पे भी लागू कर दिया है। सुबह 4 बजे उठ जाते हैं, प्रशासन से लेकर सरकारी योजनाओं से लेकर उनको कोई दिक्कत है नहीं। उसकी वजह से जो स्केल और स्पीड हुआ है, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री के तौर पर पूरे देश में लागू की, उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ उसका मल्टीप्लायर इफेक्ट दिखाते हैं। और मैं एक लाइन बोल दूं, ये जो सुंदर सरयू का घाट दिख रहा है ना, ये सब कोई भी, और ये मैं कह रहा हूं तो इसको वहां के लोग जान सकते हैं, राम की पैड़ी भी सुव्यवस्थित और सुसज्जित हुई। इसी के बगल में एक छोटा इलाका हो जहां सारे TV चैनलों को आप लोग देखते हो, तो वहीं सारे सेट भी लगते हैं, वो सब इसी समय में हुई। इसी समय वो बढ़िया सुंदर आरती होने लगी। इसी समय में देश विदेश से लोग जाते हैं तो वो आरती भी सरयू में करते हैं, वरना सरयू में नहाए चले गए, दर्शन किए चले आए, इतना भर था। अब वो एक बड़ा एक कहें कि अनुष्ठान हो जाता है, लोगों के मन में रहता है कि सरयू मैया के पास जा रहे हैं तो दर्शन करेंगे, रात वाली आरती में भी रहेंगे। तो ये सब कुछ परिवर्तन भी इसी वजह से हो पाया है।
अच्छा, दूसरी बात, एक फिर मैं अखिलेश यादव जी की बात करता हूँ इंटरव्यू की। राहुल जी, उन्होंने एक बात और कही, अब भाई ठीक है, अपना दावा भी तो बढ़ चढ़कर पेश करना होता है नेता को, तो उन्होंने कहा कि ये तो दिल्ली वाले अगर जो है 22 के चुनाव में यूपी असेंबली के इलेक्शन में नहीं आ गए होते तो आज मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ नहीं होते, मैं मुख्यमंत्री होता। दिल्ली वाले से मुराद उनकी थी कि भाई ये दिल्ली में सारे प्रधानमंत्री के दौरे, गृह मंत्री के दौरे, केंद्रीय मंत्री, इन सब लोगों को और चीफ मिनिस्टर्स को नहीं लगा दिया गया होता है तो उतना माहौल वो नहीं बना पाते। तो भाई वो माहौल तो इस बार उससे कई गुना और ज्यादा बनेगा, क्योंकि अब तो मोदी को खुद चुनाव है।
देखिए, ये बात तो बिल्कुल सही है और मैं शुरू से कई बार बोल चुका हूँ कि नरेंद्र मोदी जो हैं उन्होंने अपने आप एक अपनी अलग से कॉन्स्टिट्यूएंसी तैयार की है जो उनके नाम पे वोट करती है।
Exactly.
अब वो वोट जो है जब बीजेपी में जुड़ जाता है तो और बड़ा वो हो जाता है। ये एक यूनिक फिनोमिना है इसमें। अब देखिए, अखिलेश जी की आप अलग-अलग समय में अलग-अलग बातें जो हैं आप ध्यान देंगे तो आपको साफ दिखाई देगा कहीं ना कहीं अखिलेश जो है अंदर से चाहते हैं कि बीएसपी जो है इस गठबंधन के साथ आए, क्योंकि वो ज़मीनी हकीकत को जानते हैं। वो ये भी जानते हैं कि बीएसपी अगर ऐसा नहीं करती है तो उनके लिए और कांग्रेस के मिलके जो मुकाबला करना होगा जो बीजेपी के साथ बहुत ही मुश्किल होगा। तो ये सब बातें उनके एहसास, उनके दिमाग में है।
मैं अब फिर जरा आपको दक्षिण वाली बात पर ले जा रहा हूं, क्योंकि चलिए, क्योंकि यूपी में तो तमाम विश्लेषकों का ये एक मत है कि ये गठबंधन अगर नहीं होता है, मतलब मायावती भी अगर इसके अंदर नहीं आती हैं, जो उन्होंने घोषणा की है फिलहाल कि वो नहीं आएंगी, तो फिर तो बीजेपी को 70 पार जाने से रोकना बहुत मुश्किल काम है विपक्ष के लिए, 80 में से
हाँ बिल्कुल। देखिए
गठबंधन में आ गए
70 के पार जाना।
देखिए मैं दक्षिण में मैं आपको दक्षिण
अब मैं जरा साउथ की बात फिर आपसे करता हूं, आपके पास अगर कुछ वो सीटें हैं तो मैं, मैं इंटरेस्टिंग हूं कि जहां तमिलनाडु की बात कर रहा हूं पहले मैं गौर कीजिएगा, तमिलनाडु में सबको लगता है बीजेपी सीट नहीं निकाल पाएगी।
मैं आपको बता देता हूं। देखिए, मैं तमिलनाडु,
आपको वो सीटें हम बताते हैं जब बीजेपी को 2019 में कितना वोट मिला था और नरेंद्र मोदी के नाम पर इसे 5% वोट 10% वोट भी ऐड हो जाता है तो खेल हो गया, समझ लीजिए।
देखिए कैसे है वहाँ पे स्ट्रेटजी क्या है कि अन्नामलाई ने जो अपनी यात्रा निकाली, एक एन मन एन मक्कल, मेरी ज़मीन हमारी ज़मीन हमारे लोग, मेरी ज़मीन मेरे लोग। अब ये यात्रा का पूरा जो कंसंट्रेशन था वो ये था कि बीजेपी उन सीटों पे लड़ाई लड़ेगी वहां पर, दस सीटें उन्होंने चिन्हित की हैं। इसी कारण आपने देखा होगा बीजेपी अध्यक्ष वहां गए तो दस जिलों में उन्होंने जो है, हाँ दस सीटों में, और वहां पे उन्होंने ना अपने कार्यालय इस्टेब्लिश किए।
तमिलनाडु की 10 सीट है, उस पर जोर,
जब बीजेपी अध्यक्ष वहां पे गए तो दस जिले जो है वहां पे कार्यालय इस्टेब्लिश किए गए। अब उसमें तरीका ये है कि जो कन्याकुमारी और रामनाथपुरम के आसपास की सीटें हैं ये चिन्हित की गई हैं कि इन पे हमें चुनाव लड़ना जाएंगे, तो ये चिन्हित की गई हैं।
जहां अभी प्रधानमंत्री कल जाएंगे। ओके,
इसमें देखिए रामनाथपुरम की अपनी सीट है जहां से जो है अब्दुल कलाम का घर वहां पे है, राष्ट्रपति रहे हमारे अब्दुल कलाम का घर है।
हम्म
आपकी कन्याकुमारी की सीट है जहां से बीजेपी एक बार जीत चुकी है चुनाव। तो
मैं बताता हूं ना, देखिए रामनाथपुरम जो राहुल जी बता रहे हैं, 2019 में बीजेपी को मिला बत्तीस पर साढ़े बत्तीस परसेंट वोट, साढ़े तीन लाख के वोट करीब है, 12 परसेंट वोटों से बीजेपी हारी है। अब ये 12 परसेंट हो गए पूरे तो सीट निकल सकती है।
तो ये मैं यही बता रहा हूँ आपका। जैसे अब रामनाथपुरम की सीट मैंने आपको बताया, वहाँ पे बहुत ज़्यादा ये संभावनाएं हैं, उनको लगता है कि वहाँ से हम जो है सीट निकाल सकते हैं। कन शिवगंगा की सीट है जहाँ पे चिदम्बरम के बेटे जो हैं कार्ति चिदम्बरम, ये वहाँ पे वो चैलेंज करना चाहते हैं।
कन्याकुमारी में 40 परसेंट वोट था 19 में, कार्ति लड़ते हैं यहां से।
देखिए ये सारी सीटें ऐसी हैं,
यहां पर दो लाख तैंतीस हजार वोट मिला 2019 में, लगभग 22 परसेंट वोट, यहां पर भी वोट बढ़ सकता है।
ये बिल्कुल ये सारी ऐसी सीटें हैं जहां से डीएमके से सीधा मुकाबला नहीं है बीजेपी का। मैं जो अभी तक बता रहा हूं वो अवॉइड कर रहे हैं एक सीट को छोड़कर, जो कि एक कन्याकुमारी की सीट है, वहां पर वो सिर्फ दिखावे के लिए कैंडिडेट, मतलब एक ये बिल्कुल पॉसिबल है।
ये ये बहुत पॉसिबल है, मतलब कि सीटें निकल जाएं बीजेपी की।
देखिए इसमें सारी ऐसी सीटें हैं जहां पे कहीं ना कहीं मदुरई की सीट है, मदुरई की सीट में मदुरई टेम्पल आता है, वहां पे हिंदू माहौल जो है बहुत ज़्यादा है, तो मदुरई की सीट को उन्होंने बाकायदा चिन्हित किया कि मदुरई में हम मीनाक्षी टेम्पल जो है उसके ज़रिए और उस माहौल के ज़रिए करेंगे।
देखिए इसका मैं बताता हूं, कोयम्बटूर कोयम्बटूर की सीट पर साढ़े इकतीस परसेंट वोट है, चार परसेंट वोट से मात्र बीजेपी 2014 के अंदर हारी थी यहां पर, और 2019 में चार लाख वोट उसको मिला था। चार लाख वोट तमिलनाडु की एक सीट पर अगर मिल रहा है बीजेपी को तो आप मतलब समझिए ना इसका। और फिर वो एक ही सीट थोड़ी होती है, आसपास भी इसका मतलब वोट है।
बिल्कुल असर पड़ता।
अब भाई वोटर सेंटिमेंट कोई परिसीमन की सीमा से थोड़ी बंधा होता है, वो तो आसपास सब जगह होगा।
बिल्कुल।
जी
देखिए, अमित शाह ने भी पिछले महीने केरल, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु इन और पांडिचेरी इन प्रदेश अध्यक्षों की बैठक ली थी। उस बैठक में अमित शाह ने स्पष्ट कहा कि हमें यहाँ से सीटें जीतना है। भारतीय जनता पार्टी इस बात को जानती है कि भारतीय जनता पार्टी उत्तर भारत में तो बहुत मजबूत है और जो कांग्रेस है वो दक्षिण भारत में मजबूत है। कांग्रेस की जो बयालीस सीटें आई थी उसमें से फिफ्टी परसेंट सीटें दक्षिण से सीटें आई थी। तो भारतीय जनता पार्टी इस बात को जानती है कि अगर कांग्रेस भारतीय राजनीति से कांग्रेस मुक्त करना है तो दक्षिण में हमें मजबूत होना पड़ेगा, जिससे कांग्रेस वहां कमजोर होगी। राहुल गांधी अमेठी से हारने की स्थिति में वायनाड चले जाते केरल लड़ने के लिए। तो भारतीय जनता पार्टी चाहती है कि दक्षिण के अंदर कांग्रेस को बहुत मजबूत सपोर्ट मिल रहा है। अमित शाह ने कहा कि अगर हमारे पास मजबूत उम्मीदवार नहीं है तो आप ये सुनिश्चित कीजिए कि विपक्ष के जो लोग हैं वहां से जो असंतुष्ट है आप उन्हें पार्टी में लेके आइए, सीनियर ब्यूरोक्रेट्स को लेके आइए, जो अच्छे अधिकारी रिटायर हुए उन्हें पार्टी के अंदर लेके आइए, जो फिल्म स्टार है वहां के, जैसे आंध्र प्रदेश के अंदर फिल्म स्टार का बड़ा राजनीति के अंदर रहता है, तमिलनाडु के अंदर रहता है, केरल के अंदर है, आप उन लोगों को लेके आइए।
जी। उनको लाइए।
सुरेश गोपी जो त्रिचूर से लड़े थे, वो फिल्म अभिनेता रहे हैं। अभी हम प्रधानमंत्री मोदी परसों उनके बेटे की शादी में गए थे, जब गए थे तो शादी अटेंड की है। तो ये तय किया गया है कि भाई ऐसे लोगों को लेके आइए जो वो हमारी जीत सुनिश्चित कर सके। हमारा वोट बैंक तो हमारे साथ है, लेकिन ऐसे व्यक्ति भी लेके आइए जिसका खुद का वोट बैंक भी हो, जिससे हम सीट निकाल सके। तो मुझे लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी इस समय सिर्फ अपने कैडर पे नहीं देख रही है, भारतीय जनता पार्टी साउथ में यह भी देख रही है कि चाहे वो लेफ्ट का हो, चाहे कांग्रेस का हो, चाहे कोई सीनियर ब्यूरोक्रेट्स हो, चाहे कोई सीनियर खिलाड़ी हो।
जी ठीक ठीक ठीक।
जैसे लास्ट टाइम श्रीसंत को लेके आई थी केरल में भारतीय जनता पार्टी, श्रीसंत को लेके आई है, उसका चल रहा है लोकसभा चुनाव लड़ेंगे।
मतलब हमारा एक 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 वोटर बेस है, उसको एक व्हीकल चाहिए, उसके लिए आप उम्मीदवार कहीं से भी लेकर के सर
ए के एंटनी के बेटे को, बिल्कुल। बिल्कुल। उसमें एड ऑन करने के लिए बिल्कुल।
जैसे अब मैं केरल की तो हाँ आप ब्रेक लीजिए, वो केरल की बात करेंगे तो।
ब्रेक के लिए मजबूरी, ब्रेक लेना पड़ेगा। ब्रेक ब्रेक लेता हूं। केरल में ऐसी बहुत सारी सीटें हैं जहां पर कहीं 30 परसेंट, अट्ठाईस परसेंट, उनतीस परसेंट वोट भारतीय जनता पार्टी को मिलता है। और इस बार अब चाहे राम का माहौल कहिए, मोदी का माहौल कहिए, इसमें क्या उन क्लोज सीटों पर बीजेपी ने अगर वो थ्रेशोल्ड पार कर लिया तो अगर दक्षिण भारत से आप 10-12 सीटें ले आते हैं तो फिर तो आप समझिए ना भरपाई कहाँ, जो जिस भरपाई की बात होती है बीजेपी कहाँ से करेगी, हो गई।